दोस्तों मेरा नाम है राहुल नामदेव, आप देख रहे हैं Namdev ji Technical। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप wifi को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों जिस wifi में password होता है डब्ल्यू पी ए टू सिक्योरिटी होती है, उसको भी हम कनेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल में बहुत ही ईजिली, बिना कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बस हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, इसी प्रकार के अमेजिंग वीडियोज़ आपके लिए बनाते रहते हैं, तो प्लीज़ यार आप लोग चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, व्यूज़ तो बहुत आते हैं लेकिन सब्सक्राइबर नहीं आते, तो बहुत दुख लगता है कि हम आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हो और आप लोग सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो चैनल। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ बहुत ही सिंपल तरीका, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा लास्ट तक देखना, आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से बिना कोई ऐप डाउनलोड करें आप अपने मोबाइल में wifi कनेक्ट कर सकते हो। तो जैसे कि आप मेरा मोबाइल देख सकते हो, मेरा एम आई का फ़ोन है और यहाँ पे मैंने अपना wifi ऑन कर रखा है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ स्टार्टिंग से, ताकि बहुत सारे लोग ये ना बोल सके कि भाई ऑलरेडी सब कुछ इन्होंने पहले से कर रखा था या जो भी फेक है। तो wifi मैंने चालू कर लिया। अगेन हम अपने wifi वाले सेटिंग पे पहुंच चुके हैं और बहुत सारे wifi यहाँ पे हमें शो कर रहा है जो हमारे सराउंडिंग एरिया में जो है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जियो फाइबर हम कनेक्ट कर लेते हैं, तो या फिर चलो जियो फाइबर छोड़ देते हैं, एयरटेल फाइव जी है, इसको कनेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे तो पहले हम कुछ भी गलत password डालेंगे, तो जिससे कि आप देख सकते हैं गलत password डाल दिया, ये हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं ये हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो अभी क्या कर रहे हैं, आपको जो आगे एरो का बटन दिखाई दे रहा है उस एरो के बटन पर क्लिक करना। एरो के बटन पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। आप इस wifi सिग्नल का सिक्योरिटी भी देख सकते हैं कि W P A, W P A two personal, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ करने वाली कॉमन एक सिक्योरिटी होती है। जनरली इस प्रकार की सिक्योरिटी को सभी wifi वाले यूज़ करते हैं। तो हमें नीचे आ जाना है और हमें प्रॉक्सी पे जाना है। अब मैं आपको वो तरीका सिखाने वाला हूँ किस तरीके को यूज़ करके आप wifi कनेक्ट कर सकते हो विदाउट एनी एप्लीकेशन। प्रॉक्सी पे क्लिक करने के बाद आपको मैनुअल पे जाना है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार फिर बताना चाहता हूँ दोस्तों, मेरा एम आई का फ़ोन है। अगर आपका कोई दूसरा फ़ोन है तो मे बी शायद आपको ऑप्शन थोड़ा सा चेंज आपको देखने को मिल सकते हैं, बट ये जो प्रॉक्सी का ऑप्शन है ये सभी फ़ोन में wifi के सेटिंग में अवेलेबल रहता है। प्रॉक्सी पे हमें आके मैनुअल पे क्लिक करना था, जो कि हमने कर दिया। एक बार फिर आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से नन पे क्लिक था तो मैनुअल चूज़ कर लिया। उसके बाद हमें होस्ट नेम में कुछ भी डालना नहीं है, पोर्ट में आपको एट ज़ीरो एट ज़ीरो डाल देना है। जैसे कि मेरा एम आई का फ़ोन है तो मुझे ऑलरेडी यहाँ पे हाईलाइट हो रहा था एट ज़ीरो एट ज़ीरो डालने के लिए, लेकिन जिनके एम आई के फ़ोन नहीं होंगे तो उनको यहाँ पे पोर्ट में एट ज़ीरो एट ज़ीरो टाइप करना पड़ेगा। पोर्ट एट ज़ीरो एट ज़ीरो डालने के बाद हमें आई पी सेटिंग पे जाना है।
आईपी सेटिंग में क्लिक करने के बाद स्टैटिक पे क्लिक करेंगे। स्टैटिक पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी सब कुछ ऑलरेडी फिल दिखा रहा है। जैसे कि डी एन एस वन ये एक इम्पोर्टेंट है। आ, मेरे मोबाइल में तो ऑलरेडी दिखा रहा है eight point eight point eight point eight. तो आप लोग अपने मोबाइल में इसको ऐसे करके डाल सकते हैं। एम आई के फ़ोन में ये एक अच्छी बात होती है कि क्या क्या उसमें जानकारी डालनी है, कौन सा कोड डालना है, वो ऑलरेडी डी एन एस वन में शो कर रहा था। एंड डी एन एस टू में भी आप देख सकते हैं जो कोड है eight point eight point four point four, ये भी हमें ऑलरेडी दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम सेम टू सेम इसको डाल देते हैं। रियलमी वगैरह या फिर ओप्पो के फ़ोन में आपको इस कोड को डालना पड़ेगा, वहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐसा शो नहीं करेगा। तो गाइज़ ये सब चीज़ें सेट करने के बाद जो भी मैंने आपको बताई सेटिंग, ये सब सेटिंग सेट करने के बाद आपको आ जाना है मॉडिफाई नेटवर्क में। मॉडिफाई नेटवर्क में आने के बाद आपको यहाँ पे password डालना पड़ेगा, जो कि अब हमने जो सेटिंग चेंज करी है, ये सेटिंग चेंज करने के बाद हमें एक password डालना पड़ेगा, जो कि सभी wifi को क्रैक करने का एक password रहता है। मतलब कि वो password आप जब भी ये सेटिंग चेंज करके डालोगे तो आपका wifi, कोई भी wifi होगा वो कनेक्ट हो जाएगा। ये एक प्रकार का मास्टर password है, जिस password को यूज़ करके आप कोई भी wifi को क्रैक कर सकते हो, किसी भी wifi को कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन कनेक्ट करने के पहले आपको एक कुछ सेटिंग है जो कि मैंने आपको बताई, वो करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम password डाल देते हैं और आपको स्क्रीन पे भी शो कर देते हैं ऊपर। password हमारा है क्रैक्ड वन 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 वन, ये मास्टर password है। इसको हम यहाँ पे सेव कर देते हैं और अब देखते हैं हमारा wifi कनेक्ट हुआ कि नहीं। <clears throat> बैक करेंगे और यहाँ पे एयरटेल फाइव जी अपना कनेक्ट करेंगे। अगर नहीं कनेक्ट होगा तो एक बार दोबारा से ट्राई करेंगे। कई बार क्या होता है वन टाइम में कनेक्ट नहीं हो पाता है, तो हम सेकंड टाइम ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे हम एक बार फिर से ट्राई कर लेते हैं, क्रैक्ड वन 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 वन। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो wifi है आपकी आंखों के सामने सब कुछ हमने किया, कनेक्ट कर दिया। मतलब कि एक भी बार हमने स्क्रीन को बंद नहीं करा, नहीं तो आप लोग सोच सकते थे कि कुछ हमने चेंज कर दिया। हमने कुछ भी चेंज नहीं किया है। और एक बार आपको मैंने दिखाया भी है, पहले कनेक्ट नहीं हुआ था, सेकंड टाइम करने पे कनेक्ट हुआ। कई लोगों को चार बार या पांच बार करना पड़ता है, उसके बाद भी कनेक्ट नहीं होता, और कई लोगों के हमें दो या तीन बार करने पे ही कनेक्ट हो जाता है। तो स्क्रीन पे हम एक बार आपको फिर से password दिखा देंगे। ऊपर की तरफ आप लोग देख सकते हैं क्रैक्ड वन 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 वन, ये मास्टर password है। इस password से आप किसी भी wifi को यूज़, किसी भी wifi को कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कनेक्ट करने के पहले आपको प्रॉक्सी में मैनुअल पे जाके जो मैंने सेटिंग बताई उनको फॉलो करना पड़ेगा। तो दोस्तों अब आते हैं मेन मुद्दे पे। बहुत सारे लोगों ने यार ये तो देख लिया कि wifi से password कनेक्ट हो गया, और मैं आपको सच बताना चाहता हूँ, ये एक्चुअली सब कुछ स्क्रिप्टेड था। ये wifi का password ही क्रैक्ड वन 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 था। ये कोई भी मैंने मास्टर password नहीं है, कोई भी ये बहुत बड़ी ट्रिक नहीं है। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि wifi कनेक्ट करने के लिए लोगों ने लाखों हज़ारों वीडियो फर्जी बना रखे हैं, फेक बना रखे हैं YouTube पे, और लोग लगे हैं उन वीडियोस को देखने के लिए और लगे रहते हैं फर्जी जो ट्रिक्स हैं उनको ट्राई करने के लिए। इस प्रकार की कोई भी ट्रिक नहीं है। और मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि यार wifi के चक्कर में मत पड़ो। आजकल जियो का इंटरनेट बहुत ज़्यादा सस्ता हो गया है और आप लोग wifi लगवा सकते हो। वैसे तो कुछ जेन्युइन ट्रिक्स होते हैं, लेकिन आप उन ट्रिक्स को YouTube पे मत सर्च करो, गूगल पे आप लोग ढूंढ सकते हैं wifi कनेक्ट करने के जेन्युइन ट्रिक्स, और वो भी हैकर लोग ही कर पाते हैं। एक आम इंसान के लिए wifi हैक कर लेना एक बहुत बड़ा टास्क होता है जो कि हर कोई कर नहीं पाता है। तो आप लोग ऐसे फ्री wifi के चक्कर में मत पड़ो। जो लोग अपने wifi का password बताते हैं, आजकल तो बहुत सारे रेस्टोरेंट, कैफ़े, रेलवे स्टेशन पे wifi फ्री रहता है, तो आप वहाँ जाके wifi यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हैक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो आप लोग ये hacking वाले वीडियोस देखना बंद करो। अब हम मिलेंगे नए वीडियो में किसी अमेजिंग वीडियो के साथ।